Hello friends, welcome to my YouTube channel. मैं हूं divya sharma. दोस्तों, क्या आपको पता है कि आजकल इतनी ज़्यादा बीमारियां होने का कारण क्या है? दरअसल दोस्तों, हम इंतज़ार करते हैं कि कब हम बीमार होंगे और दवाई लेंगे। हम लोगों को करना क्या चाहिए, हमें ये पता होना चाहिए कि जब हमें कोई बीमारी नहीं है तब हमें क्या दवाई लेनी है ताकि हम कभी बीमार ही ना पड़े। यानी कि prevention is better than cure. हमें हमेशा ऐसा कुछ खाते रहना चाहिए जिससे कि हम बीमार ही ना पड़े। हम अपने खान पान की ओर आजकल बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते, लेकिन जब हम बीमार हो जाते हैं तब हमें याद आता है कि हमें दवाई लेनी है, हमें फल खाने हैं, हमें अच्छा खाना है। लेकिन जब हम स्वस्थ होते हैं उस समय हम उन चीज़ों को सोचते भी नहीं। दोस्तों, मैं आज आपको ऐसी चीज़ के बारे में बताने जा रही हूँ जिसको आपको हमेशा अपनी डेली रूटीन में शामिल करना है। ऐसी चीज़ जिससे आप हमेशा स्वस्थ रहेंगे, ऐसी चीज़ जिसे खाने से आपको कभी कोई बीमारी नहीं होगी। क्योंकि हम हमेशा यही चाहते हैं कि आप हमेशा स्वस्थ रहें, यह नहीं कि आपको बीमारी हो जाए उसके बाद आप दवाई लेते रहें। दोस्तों, जिस चीज़ की मैं बात करने वाली हूँ वो है पपीते के बीज। दोस्तों, पपीता तो बहुत लोग खाते होंगे और कुछ लोग नहीं भी खाते होंगे। जो पपीता नहीं खाते तो मैं उनको कहना चाहती हूँ कि पपीता एक ऐसा फल है जो कैंसर जैसी घातक बीमारी से भी हमें बचा कर रखता है, क्योंकि पपीते में एक एंटीऑक्सीडेंट होता है जिसे लाइकोपिन कहते हैं। यह लाइकोपिन हमें कैंसर के साथ साथ हार्ट अटैक से भी बचाता है। इसीलिए दोस्तों, अगर आप दिल से जुड़ी हुई बीमारियों से बचे रहना चाहते हैं, कैंसर जैसी घातक बीमारी से बचे रहना चाहते हैं, तो आपको अपनी डाइट में पपीता ज़रूर शामिल करना चाहिए। क्योंकि हम लोग हमेशा सिर्फ और सिर्फ टेस्ट के पीछे भागते हैं, कभी भी हम सेहत का ध्यान नहीं रखते। वीडियो में आगे चलते हैं, लेकिन उससे पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि आप हमारे एक और चैनल हेल्दी लाइफ मोटिवेशन को ज़रूर सब्सक्राइब करें, ज़रूर विजिट करें। अगर आप भी अपनी रिलेशनशिप को बढ़िया करना चाहते हैं, अगर आप भी अपने अंदर पॉजिटिव एनर्जी को भरना चाहते हैं, अगर आप भी अपने गोल को बहुत आसानी से हासिल करना चाहते हैं, इस चैनल का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब मान लीजिए आपके घर में कोई 5 या 10 लाख की गाड़ी है। जब आप उसे पेट्रोल पंप पर लेकर जाते हैं तो आप हमेशा यही सुनिश्चित करते हैं कि अगर यह पेट्रोल गाड़ी है तो उसमें पेट्रोल ही डलवाना है और अगर डीजल गाड़ी है तो इसमें डीजल ही डलवाना है। क्योंकि हम जानते हैं अगर पेट्रोल गाड़ी में हमने डीजल डलवा लिया तो वो ख़राब हो जाएगी, अगर हमने डीजल वाली गाड़ी में पेट्रोल डलवा लिया तो वो भी ख़राब हो जाएगी। लेकिन ये चीज़ हम अपने शरीर रूपी गाड़ी के लिए बिल्कुल नहीं सोचते, जिसकी कीमत इस गाड़ी से बहुत ज़्यादा है। ये हमारी शरीर रूपी गाड़ी की कीमत करोड़ों और अरबों में है। इस पर तो हम ध्यान ही नहीं देते। इस गाड़ी के अंदर क्या डालना है हम सोचते ही नहीं है। हमारे सामने जो आता है हम वो खा लेते हैं। पिज़्ज़ा, बर्गर, कोल्ड ड्रिंक, ठंडा पानी, चाय, मतलब जो इच्छा आती है वो खा लेते हैं। दोस्तों, हमें अपनी बॉडी का ध्यान ज़रूर रखना चाहिए, क्योंकि ये बॉडी तो हम पैसा कमाने के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं, लेकिन पैसा तो आप तभी कमा पाएंगे ना जब आपकी यह शरीर स्वस्थ रहेगा। अगर आपका शरीर ही स्वस्थ नहीं रहेगा तो आप पैसा कैसे कमाएंगे। तो चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताने वाली हूँ कि पपीते के बीज आपको किस तरह से फ़ायदा दे सकते हैं, पपीते के बीज खाना किस तरीके से है। दोस्तों, पपीते के बीज को आप सुखा लीजिए, उसका पाउडर बना लीजिए उसके बाद, और रोजाना सुबह खाली पेट 1 चम्मच आपने गुनगुने पानी के साथ इस पपीते के बीज के पाउडर का लेना है। आपने इसे 4 दिन रोजाना लेना है, उसके बाद 4 दिन का गैप करना है, फिर 2 महीने के लिए रोजाना लेना है। अगर इस तरीके से आप पपीते के बीजों का सेवन करते हैं तो ये आपकी बॉडी के लिए वरदान साबित होंगे, क्योंकि पपीते के बीजों के अंदर ढेर सारे विटामिन और मिनरल होते हैं। यह आपकी बॉडी के लिए एक मल्टीविटामिन सप्लीमेंट की तरह काम करते हैं। कुदरत ने हमारे लिए ढेर सारे नेचुरल सप्लीमेंट बनाए हैं। आपको ज़रूरत नहीं है मार्केट वाले डिब्बा बंद सप्लीमेंट को लेने की। बस आप क्या करिए, डेली का डेली 2 से 3 फ्रूट अलग अलग अपनी डाइट में शामिल करिए। यह आपके शरीर के अंदर मल्टीविटामिन्स और मल्टी मिनरल की कमी कभी होने ही नहीं देंगे। तो दोस्तों, अगर आप प्रोटीन की ज़रूरत को पूरा करना चाहते हैं तो प्रोटीन के लिए आप चना खा सकते हैं। आयरन सप्लीमेंट लेने की ज़रूरत पड़े तो आप पालक ले सकते हैं। पालक से आपको अच्छी मात्रा में आयरन मिल जाएगा, जितना आपके शरीर को ज़रूरत है। आपको दवाई लेने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। I hope दोस्तों आप समझ रहे होंगे कि मैं आपको क्या कहने जा रही हूँ। दोस्तों, आप कुदरती चीज़ों से अपने अंदर वो सभी मिनरल्स की पूर्ति कर सकते हैं जो हमारे शरीर को ज़रूरत है। तो चलिए दोस्तों, अब जानते हैं 4 दिन रेगुलर अगर आप पपीते के बीजों का सेवन करते हैं तो आपको अपनी बॉडी में क्या चेंजेस लगेंगे, कौन से फायदे होने वाले हैं। सबसे पहला है, आप कैंसर जैसी घातक बीमारी को ठीक कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि आपके परिवार में किसी को भी कैंसर ना हो तो आपको लगातार 2 महीने पपीते के बीज का पाउडर इसी तरीके से सेवन करना है। दोस्तों, हर एक की बॉडी में कैंसर सेल्स होते हैं। आपको पता ही है कि इन कैंसर सेल्स को बढ़ने से हमारी बॉडी खुद ही रोकती है, क्योंकि हमारी बॉडी का एक ऑटो इम्यून मैकेनिज्म होता है कि हमारी बॉडी में जब भी कैंसर सेल्स बढ़ते हैं तो हमारी बॉडी उस सेल्स को तोड़ देती है और उसे एनर्जी के तौर पर यूज कर लेती है, इस्तेमाल कर लेती है। लेकिन कभी कभार ये सेल्स इतने ज़्यादा स्पीड से बढ़ते हैं कि हमारी बॉडी इतनी कैपेबल नहीं होती, इतनी सक्षम नहीं होती कि उसे तोड़ सके, कैंसर सेल्स को तोड़ सके, और हमारी बॉडी में कैंसर ट्यूमर बन जाता है, कैंसर की बीमारी हो जाती है। तो अगर आप चाहते हैं कैंसर जैसी बीमारी से बचे रहना तो 2 महीने रेगुलर आप पपीते के बीजों का पाउडर का सेवन कर लीजिए। दोस्तों, दूसरा फायदा है हार्ट अटैक जैसी भयंकर बीमारी से बचा कर रखने में। पपीते के बीजों का इस्तेमाल अगर आप रोजाना करते हैं तो हार्ट अटैक जैसी बीमारी से आप बचे रहेंगे, दिल की बीमारी से बचे रहेंगे। आप दिल की बीमारी के लिए लाखों रुपए खर्च करते होंगे, कुछ लोग तो अपने हार्ट का ट्रांसप्लांट भी करवाते होंगे। दोस्तों, हमारे हार्ट यानी दिल का काम क्या है? खून को पंप करना। जब आपके खून में खराबी आ जाती है, दिल अच्छे से काम नहीं कर पाता, खून की खराबी के कारण ही खून गाढ़ा हो जाता है, खून प्योर नहीं रहता और हार्ट अटैक जैसी बीमारी आ जाती है। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं अपने खून को साफ करना, खून को पतला करना, तो आपको रोजाना पपीते के बीजों का सेवन जरूर करना चाहिए पाउडर बनाकर। इसके अलावा अगर किडनी खराब हो जाए तो किडनी में स्टोन आ जाता है, और किडनी खराब भी किसके कारण होती है? जब हमारा खून गाढ़ा होता है या खून गंदा हो जाता है, किडनी में स्टोन बन जाता है। ये सभी समस्याएं हमारे गलत खान पान के कारण आती हैं, तो अपने खान पान पर ध्यान रखना बहुत जरूरी है। इसके अलावा दोस्तों, अगर आप डायबिटीज जैसी बीमारी से बचे रहना चाहते हैं तो भी आपको पपीते के बीज अपनी डाइट में शामिल करने चाहिए। डायबिटीज यानी मधुमेह, ऐसी बीमारी जिसे आपकी बॉडी में इंसुलिन हार्मोन इनबैलेंस हो जाता है। हमारी पेनक्रियाज इंसुलिन हार्मोन को बनाना कम कर देती है, जिस कारण से बॉडी में शुगर लेवल बढ़ जाता है। उस इंसान को हम यह कह देते हैं कि इसे डायबिटीज हो गई है।
अब आप सोचेंगे पेनक्रियाज में इंसुलिन का बनना कम क्यों हो गया? क्योंकि आपने वो चीज़ें खाई ही नहीं जो आपकी पेनक्रियाज को चाहिए थी। दोस्तों, आप पपीते के बीजों का पाउडर सुबह खाली पेट लेना शुरू कर दीजिए, आपकी पेनक्रियाज में ताकत बढ़ जाएगी, इंसुलिन की पैदावार बढ़ जाएगी और डायबिटीज़ भी क्योर हो जाएगी। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपके जोड़ों में, घुटनों में दर्द रहता है, आपको चलने फिरने में मुश्किल आती है, आपके जोड़ों में जो ग्रीस होती है जिसे कार्टिलेज कहा जाता है, ये कम हो चुकी है, तो आपको 2 महीने रोजाना पपीते के बीजों का सेवन करना है। आप अर्थराइटिस जैसी बीमारी से भी बच सकते हैं। इसके अलावा इन सभी फायदों के साथ साथ पपीते के बीजों का सेवन करने से वजन भी कम होता है, वजन कंट्रोल में आता है। आप रोजाना इस तरीके से पपीते के बीजों का सेवन करना शुरू कर दीजिए। ऐसा करने से मेटाबॉलिज्म रेट बढ़ जाएगा। जो भी आप चीज़ खाएंगे वो फैट में नहीं बदलेगी, वसा में नहीं बदलेगी, बल्कि एनर्जी के तौर पर आपकी बॉडी की सभी कोशिकाओं को मिलेगी। दोस्तों, इसके अलावा अगर आप अपनी आंखों की रोशनी को बढ़ाना चाहते हैं, आपकी आंखों की रोशनी कमजोर पड़ रही है जिसके कारण आपको चश्मा लगाना पड़ता है, तो भी आप पपीते के बीजों का सेवन रोजाना कीजिए। दोस्तों, इसके अलावा कुछ लोग ऐसे हैं जिनके शरीर में यूरिक एसिड यानी यूरिया बढ़ने के कारण भी जोड़ों में दर्द शुरू हो जाता है। यूरिक एसिड यानी गाउटी अर्थराइटिस जिसे कहा जाता है, तो उसमें भी आपको पपीते के बीजों का सेवन रोजाना करना है। ऐसा करने से यूरिक एसिड नॉर्मल आ जाता है। जो क्रिस्टल के तौर पर जमा हो चुका है हड्डियों के साथ, वो मेल्ट होकर घुलकर यूरिन के रास्ते शरीर से बाहर हो जाता है। तो दोस्तों, ये थी इन्फॉर्मेशन पपीते के बीजों के फ़ायदों के बारे में। अगर आपने कभी भी इनका सेवन नहीं किया तो ज़रूर करें ताकि आपको इन सारी चीज़ों के फ़ायदे मिल सकें। दोस्तों, ये इन्फॉर्मेशन यहीं तक थी। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी, आपके काम की है, तो वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर करिएगा। और अगर आपके कोई भी सवाल हो तो ज़रूर पूछिए, आपके हर एक सवाल का जवाब ज़रूर दिया जाएगा। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।